8 सितंबर 2023 को मैक्सिको की संसद में लगभग 1000 साल पुरानी दो एलियंस लाशों को प्रदर्शित किया गया। लाइव स्ट्रीमिंग से पता चला कि इन लाशों के हाथ और पैर में तीन उंगलियां थीं। इन लाशों को वर्ष 2017 में पेरू के कुस्को से बरामद किया गया था। लोग इन्हें देख सकें इसलिए इन लाशों को खिड़की के बॉक्स में रखा गया। इन्हें यूएफओ विशेषज्ञ जेमी मोसोन ने संसद में प्रदर्शित किया और उन्होंने बताया कि यह धरती के नहीं हो सकते क्योंकि इन लाशों के कंकाल मानव कंकाल से कई ज्यादा अलग थे। लाशों के नमूने से प्राप्त डीएनए का परीक्षण किया गया और इसकी तुलना अन्य डीएनए से की गई, जिसके बाद यह पता चला कि इन नमूनों का 30% से अधिक डीएनए अज्ञात था। दोस्तों, आपने अनेकों फिल्में या कॉमिक्स की किताबों को एलियंस के बारे में अवश्य पढ़ा, सुना और देखा होगा। आपने क्रिस की पहली मूवी कोई मिल गया अवश्य देखी होगी, जिसमें एक एलियंस देखने को मिलता है। हालांकि इसके अलावा एलियंस पर आधारित अनेकों हॉलीवुड और बॉलीवुड की मूवी बन चुकी है। इसलिए एलियंस क्या है, क्या एलियंस सच में होते हैं और दुनिया भर की सभ्यताओं की पौराणिक कथाओं में क्या हिस्ट्री रही है, इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है उमेश कुमार और आप ये वीडियो UMeshwithyou चैनल पर या फेसबुक पेज पर देख रहे हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दूसरे ग्रहों पर जीवन की तलाश विज्ञान के लिए बेहद चुनौती भरा काम रहा है और हो सकता है कि यह काम दूसरे ग्रहों के वैज्ञानिक भी करते हों और अपने किसी यान द्वारा धरती पर आ जाते हों तो कोई आश्चर्य की बात नहीं। हम भी तो चंद्रमा, मंगल ग्रह पर पहुंच गए हैं, हमने शनि ग्रह पर अपना यान भेज दिया है और किसी न किसी दिन हम उन यानों में बैठकर इन ग्रहों पर जाने की हिम्मत कर पाएंगे। दोस्तों, ब्रह्मांड कितना बड़ा है इसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। हम बस इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ब्रह्मांड में हमारी धरती एक रेत के कण के भी बराबर नहीं है। इस धरती से कई गुना बड़े करोड़ों ग्रह हमारे ब्रह्मांड में मौजूद हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे ब्रह्मांड में लाखों गैलेक्सीज हैं। जिस गैलेक्सी में हम रहते हैं उस गैलेक्सी को आकाशगंगा या मिल्की वे गैलेक्सी कहते हैं। इसको हिंदी में मंदाकिनी भी कहा जाता है, जिसमें पृथ्वी, सभी ग्रह, हमारा सूर्य और सौरमंडल के साथ साथ अरबों तारे मौजूद हैं। वैज्ञानिकों का कहना है कि हमारी गैलेक्सी में ही धरती जैसे लाखों ग्रह हैं। निश्चित ही उनमें से कुछ पर जीवन होगा, वहां पर मनुष्य और पशु पक्षी जैसे प्राणी रहते होंगे। उनमें से कुछ हमारी सोच से कमजोर और कुछ मानव जाति से कई गुना बुद्धिमान और टेक्नोलॉजी से संपन्न होंगे। ऐसे ही लोगों को एलियंस कहते हैं। एलियंस का अर्थ परग्रही या दूसरे ग्रहों के निवासी होता है। साल 2009 में अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने हमारी आकाशगंगा के सर्वेक्षण के लिए केपलर मिशन 10 नाम की एक परियोजना की शुरुआत की, जिसका उद्देश्य था जीवन योग्य ग्रहों की खोज।
यह अंतरिक्ष वेधशाला शक्तिशाली टेलीस्कोप से सुसज्जित है, जो पृथ्वी जैसे आकार और फीचर वाले ग्रहों की खोज कर रहा है। यह भी पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि 400 अरब तारे और इतनी ही ग्रह वाली आकाशगंगा में कितने ग्रहों पर जीवन संभव है। एक अध्ययन के अनुसार हमारी आकाशगंगा में लगभग 160 अरब ग्रह हैं जहां एलियंस हो सकते हैं। दोस्तों, हमारे मन में एक सवाल और उठता है, जैसे इजिप्ट या मिस्र, मेसोपोटामिया, सुमेरियन, इंका, सिंधु घाटी की सभ्यता, माया, मोहनजोदड़ो और दुनिया के तमाम सभ्यताओं का विकास कैसे हुआ? क्योंकि इन जगहों पर ऐसे स्मारक और पूजा स्थल या अजूबे बनाए गए हैं जिन्हें बनाना मनुष्य के बस की बात नहीं लगती। हो सकता है धरती पर एलियंस उतरे हों और उन्होंने इंसानी कबीलों के सरदारों को ज्ञान दिया हो और फिर बाद में राजाओं के संदेश वाहक के रूप में स्वीकार किया हो और अलग-अलग काल में अलग-अलग परंपराओं में समाज की रचना कर धरती पर देवता या फरिश्ते के रूप में कहलाए हों। प्राचीन सभ्यता के स्मारक पर शोध करने वाले मशहूर लेखक एरिक वॉन डेनिकेन की किताब चैरियट्स ऑफ गॉड्स ने दुनिया की सोच को बदलकर रख दिया। उनके अनुसार प्राचीन मिस्र के निवासियों के पास गीजा के पिरामिड बनाने की कोई तकनीकी नहीं थी। मिस्र के निवासियों के पास गीजा में पिरामिड बनाने के लिए ना तो कोई औजार थे और ना ही उन्हें बनाने का कोई ज्ञान था, इसलिए इन्हें अवश्य ही एलियंस ने बनाया होगा। भारत के संदर्भ में बात करें तो भारत के ऐसे कई मंदिर हैं जिन्हें आधुनिक मानव तकनीकी से भी नहीं बनाया जा सकता। कुछ वैज्ञानिकों का ये भी अनुमान है ओरियन एक ऐसा तारामंडल या नक्षत्र है जिसके हमारी धरती से गहरा संबंध है। यदि हम बात करें ओरियन शब्द की तो एक ग्रीक पौराणिक कथाओं से संबंधित है जिसका मतलब होता है विशालकाय शिकारी। इन सभ्यताओं की पौराणिक कथाओं और इन पर तराशे गए पत्थरों पर अंकित चित्रों में नक्षत्र संबंधी जानकारी है, वह आश्चर्य ढंग से एक समान है। वैज्ञानिक मानते हैं कि हमें दिशा निर्देश देने वाले लोग ओरियन नक्षत्र से आए थे। भारत में ओरियन नक्षत्र को कालपुरुष नक्षत्र या तारामंडल कहते हैं, जो मृगशिरा से मिलता जुलता है। अगर बात करें ओरियन तारामंडल की तो ओरियन तारामंडल हमारी धरती से लगभग 1500 प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है। इस तारामंडल में दर्जनों तारे हैं, लेकिन इनमें से प्रमुख सात तारे हैं। इस तारामंडल में तीन तारे सबसे अधिक चमकते हैं, जो एक सीधी लकीर में हैं, जिसे शिकारी का कमरबंद कहा जाता है। इन सात तारों के नाम की बात करें तो रिगेल, बेटलज्यूस, बेलाट्रिक्स, मिंटाका, एल्निटेक, एनहेलम और सैफ। जैसा कि मैंने बताया, रिगेल, बेटलज्यूस और बेलाट्रिक्स सबसे ज़्यादा चमकीले और विशालकाय हैं। इन्हें हम अपनी नंगी आंखों से धरती से देख सकते हैं। वर्ष 2010 में खबर आई थी कि सन 1948 के बाद सुदूर अंतरिक्ष में रहने वाले एलियंस अमेरिका और ब्रिटेन के परमाणु मिसाइल वाले स्थान पर कई बार उड़ते हुए दिखाई दिए थे। अमेरिकी वायुसेना के पूर्व जवान के एक दल ने दावा किया है कि ब्रिटेन के सीफोन परमाणु स्थल पर यह एलियंस उतरे भी थे। इन अधिकारियों ने एक अज्ञात उड़न तश्तरी या यूएफओ से जुड़े अनुभव को साझा करने के लिए भी घोषणा की थी। अमेरिकी वायुसेना के पूर्व अधिकारी कैप्टन रॉबर्ट सलास ने बताया कि हम अनजान उड़न तश्तरियों के बारे में बात कर रहे हैं। हम इन्हें अक्सर यूएफओ के नाम से जानते हैं। पूर्व अधिकारियों का कहना है कि इन्हें घटनाओं का सबसे पहला अनुभव 16 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ को मोंटाना के मालस्ट्रोम एयरफोर्स बेस पर हुआ। उन्होंने कहा कि मैं उस वक्त ड्यूटी कर रहा था तो एक वस्तु स्थल से ऊपर आई और उड़ने लगी। मिसाइल ने काम करना बंद कर दिया और ऐसा एक हफ्ते बाद एक अन्य परमाणु स्थल पर भी हुआ। और एक आला अधिकारी कर्नल चार्ल्स हार्ट ने कहा कि उन्होंने इप्सविच के बीच रैफ वेंटवाटर्स में एक यूएफओ देखा था। यह ब्रिटेन के चुनिंदा स्थलों में से एक है जहां परमाणु हथियार हैं। नासा के एक वैज्ञानिक ने अनुमान जताया था कि हो सकता है एलियंस धरती पर आए हों लेकिन हमें पता न चला हो। नासा के कंप्यूटर साइंटिस्ट और प्रोफेसर सिल्वानो कोलम्बो ने एक रिसर्च पेपर में दावा किया था कि हो सकता है कि एलियंस की संरचना परंपरागत कार्बन संरचना पर आधारित ना हो, इसलिए हमें इनका पता न चल पाया हो। सिल्वानो ने आगे कहा कि हो सकता है एलियंस इंसानों की कल्पना से बिल्कुल अलग दिखते हों। अगर भारत में घटनाओं की बात करें तो छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में एक गुफा में लगभग हजार साल पुराने शैल चित्र मिले हैं। नासा और भारतीय आर्कियोलॉजिकल की इस खोज ने भारत में एलियंस के रहने की बात पुख्ता कर दी है। यहाँ से मिले शैल चित्रों में स्पष्ट रूप से एक उड़न तश्तरी बनी हुई है। साथ ही इस उड़न तश्तरी से निकलने वाले एलियंस का चित्र भी स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है, जो आम मानव को एक अजीब छड़ी द्वारा निर्देशित कर रहा है। इस एलियंस ने अपने सर पर हेलमेट जैसा कुछ पहन रखा था, जिसमें एंटीने जैसी चीज लगी हुई थी। वैज्ञानिक कहते हैं कि दस हजार वर्ष पूर्व बनाए गए चित्र स्पष्ट करते हैं कि यहाँ एलियंस आए थे, जो तकनीकी के मामले में हमसे कम से कम दस हजार वर्ष आगे हैं। और दुनिया भर की प्राचीन सभ्यताओं में ऐसे चित्र भी मिलते हैं जिसमें एक अंतरिक्ष यान के साथ साथ एक अजीब सा मानव दर्शाया गया है। Egypt, Mesopotamia, Sumerian, Inca, Babylonia, Sindhu घाटी की सभ्यता, माया और मोहनजोदड़ो सहित दुनिया की तमाम सभ्यताओं के शब्दों में ये लिखा है कि जल्दी ही लौट आएंगे हमारे आकाश देव और फिर से धरती के मुखिया होंगे। इजिप्ट और माया सभ्यता के लोग मानते थे कि अंतरिक्ष से हमारे जन्मदाता एक निश्चित समय पर पुनः लौट आएंगे। तो दोस्तों, ये सोचने वाली बात है, क्या हम स्टार प्रोडक्ट्स हैं और क्या इसलिए गीजावासी मरने के बाद खुद का ममीकरण इसलिए करते थे कि उनके आकाशदेव उन्हें अंतरिक्ष में ले जाकर फिर से जीवित कर देंगे। कुछ वैज्ञानिकों का यह भी मानना है कि धरती पर कुछ जगहों पर यह परजीवी जीव छुपकर रहते हैं। उन जगहों में से हिमालय, समुद्री सुरंग, गुफाएं, और जंगल में रह सकते हैं जहां मनुष्य कभी नहीं जाता, और हो सकता है मनुष्य के वेश में हमारे बीच में ही रहते हों। विश्व भर में एलियंस या यूएफओ को देखे जाने की घटना का वर्णन हमें अखबार और किताबों में मिलता है। आए दिन हमें वीडियो में अजीब सी चीज उड़ते हुए देखने को मिलती है। नासा के वैज्ञानिक डॉक्टर हिट्से हेस से एक सवाल पूछा गया कि वाकई में एलियंस होते हैं। डॉक्टर हिट्से हेस ने कहा कि यह बहुत ही रोचक और रहस्यमयी सवाल है जिसका जवाब वर्षों से खोजा जा रहा है, लेकिन अभी तक सिर्फ संकेत के अलावा कोई भी पक्का सबूत नहीं मिला है। डॉक्टर हेट्से ने आगे बताया कि नासा अब तक मंगल ग्रह पर पांच रोवर और पांच लैंडर भेज चुका है, जिसमें हाई रेजोल्यूशन लेंस कैमरे लगे हुए हैं। अब तक नासा मंगल ग्रह का केवल एक हिस्सा ही परीक्षण कर पाया है, अतः यह कह पाना मुश्किल है कि एलियंस होते हैं या नहीं। दोस्तों, इस वीडियो में हमने एलियंस क्या हैं और क्या सच में एलियंस होते हैं से जुड़ी अनेकों जानकारी आपके साथ साझा करने की कोशिश की है। हमने कई एलियंस से जुड़ी कहानी को आपके सामने रखा है जो एलियंस के होने और ना होने से संबंधित है। यह कहानी सिर्फ संकेतों पर आधारित है, इसलिए इनका कोई वास्तविक सबूत नहीं मिला है। वैज्ञानिक कई वर्षों की रिसर्च के बाद भी यह नहीं बता पा रहे हैं कि एलियंस होते हैं या नहीं, लेकिन उम्मीद है कि आने वाले कुछ दशकों में एलियंस के पक्के सबूत अवश्य ही खोजे जा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या एलियंस का कोई अस्तित्व है, एलियंस हैं या नहीं? कमेंट्स करके जरूर बताएं। दोस्तों, उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं एक और नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।